आप देख रहे हैं NDTV rajasthan की खास पेशकश चुनावी चर्चा। तो आज बात राजस्थान की और राजस्थान में गरमाती सियासत की। राजस्थान में मानसून तो जरूर थम गया है, लेकिन सियासी बादलों की गड़गड़ाहट काफी तेज हो चली है। चुनावी सफर में congress bjp के बीच भिड़ंत काफी तीखी होने लगी है और सियासी वार अब लोकतंत्र ही नहीं बल्कि संवैधानिक स्थितियों को लेकर भी उठाए जाने लगे हैं। इसकी शुरुआत खुद उप-, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ के राजस्थान में ताबड़तोड़ दौरों को लेकर खुद पीएम cm ashok gehlot ने ही कर डाली है। वैसे तो नपे तुले बोल के लिए जाने जाते हैं गहलोत, लेकिन इन दिनों उन्होंने सत्ता और संवैधानिक पद को लेकर bjp के खिलाफ काफी आक्रामक रुख अख्तियार कर लिया है। राजस्थान में चुनावी रण के बीच धनखड़ की लगातार मौजूदगी पर गहलोत उनसे सीधे पूछ रहे हैं कि आप सुबह शाम बार-बार क्यों आ रहे हैं, आने का क्या तुक है। गहलोत का वैसे तेवर जरूर नया हो सकता है, लेकिन बहस बड़ी पुरानी है जिसमें विपक्षी दल, उपराष्ट्रपति, गवर्नर और स्पीकर जैसे संवैधानिक पदों की गरिमा को लेकर बीते कुछ सालों से लगातार सरकार को, केंद्र को घेर रहे हैं और सवाल उठा रहे हैं। इन्हीं सवालों के जवाब आज हम चुनावी चर्चा में तलाशेंगे और खास तौर पर धनखड़ के राजस्थान दौरों पर भी बात होगी। मेरे साथ से तो किस तरह से लगातार जो जगदीप धनखड़ उपराष्ट्रपति के राजस्थान के दौरे हैं उस पर जो सियासी तंज कसे जा रहे हैं congress की ओर से, आज फिर से अशोक गहलोत ने जब बहरोड के काटवास में वो जनसभा को संबोधित कर रहे थे, उन्होंने फिर बयान दिया कि किस तरह से उपराष्ट्रपति, पीएम खुद और बाकी तमाम जो केंद्र की ओर से बड़े नेता है बार-बार राजस्थान का रुख कर रहे हैं। चुनावी राज्य है, जाहिर तौर पर bjp भी अपनी पूरी, अ, अ, शक्ति से चुनाव लड़ना चाहती है और congress इसका मुकाबला अपना चुनौती, चुनौतीपूर्ण ढंग से इसका मुकाबला करने की दिशा में दिख रही है। हमारे साथ, अ, प्रोफेसर दिनेश गहलोत राजनीतिक विश्लेषक, अ, जुड़ चुके हैं इस वक्त पे और पुनीत जांगू congress के प्रवक्ता हैं, वो भी मौजूद हैं। हम कोशिश करेंगे bjp के प्रवक्ता भी हमारे साथ जल्द जुड़े। आप दोनों मेहमानों का कार्यक्रम में स्वागत है। अ, जांगू साहब, गहलोत साहब बार-बार ये बोलना सीएम का कि उपराष्ट्रपति के इन ताबड़तोड़ दौरों का औचित्य क्या है, क्या तुक है? कोई उपराष्ट्रपति जिनका खुद का गृह जिला है, अ, गृह राज्य है राजस्थान, और अपना जिले में वो जब गए, आजकल पिलानी में थे वो, और अगर वो दौरे कर रहे हैं तो उससे आपको तकलीफ क्या है?
राजनीतिक तकलीफ नहीं है, लेकिन संवैधानिक दिक्कत जरूर है। एक व्यक्ति जो संवैधानिक पद पर है इस वक्त, देश के राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, गवर्नर, ये तीन संवैधानिक पद है जिनका राजनीति में भाग लेना उचित नहीं माना जाता है। हमें राष्ट्रपति खुद आ जाए, उपराष्ट्रपति आ जाए, गवर्नर साहब मैदान में आ जाए, हमें उससे तकलीफ नहीं।
हम्म।
लेकिन जहाँ संवैधानिक पदों की बात है, यदि संवैधानिक पदों का कोई नुकसान हो रहा है तो उस पर आवाज उठाना गलत नहीं, राजनीतिक दृष्टि से बहुत गलत है। और आप ये देखिए, धनखड़ साहब उपराष्ट्रपति तो अभी कुछ समय पहले बने, इससे पहले वो और भी स्टेट्स में गवर्नर है, लेकिन इतने दौरे चुनाव के समय में इतने ज्यादा इनके दौरे बढ़ गए हैं जिससे समझ में आता है, लोगों को भी लगता है कि ये अब राजनीतिक रूप ले चुका है, ये संवैधानिक पद जो है वो राजनीतिक पद ज्यादा होता जा रहा है।
हम्म। नहीं, लोगों की बात आप करते हैं, सीएम गहलोत ने भी खुद लोगों की बात की, उन्होंने कहा कि लोग सब समझते हैं, वो जवाब देंगे। तो ये क्या समझते हैं लोग? अगर ये कहीं दौरे का क्या कोई आंकड़ा फिक्स है, कहाँ कोई उपराष्ट्रपति हैं या राष्ट्रपति हैं, बाकी संवैधानिक पदों पर बैठे लोग हैं कि अपने गृह राज्य में या गृह जिलों में नहीं जा सकते हैं, इसको लेकर के कोई ऐसी कोई परंपरा निश्चित है क्या कि भाई चुनाव हैं तो नहीं जाया जाएगा? जिस तरह के आप बोल रहे हैं कि संवैधानिक दिक्कत है, लेकिन आप उसे खुद चुनावों से जोड़ रहे हैं।
सर आप देखिए,
हम्म।
दौरे की सीमा, दौरे की संख्या, ये कुछ तय नहीं है, लेकिन मर्यादाएं तय है, मर्यादाएं तय है।
हम्म।
आप इनके स्पीच देखेंगे तो आपको बहुत क्लियर हो जाएगा। हर स्पीच को आप एनालाइज कीजिए, इनकी स्पीच कहीं ना कहीं उस, उस भावना को आगे बढ़ाना चाहते हैं जो bjp की आइडियोलॉजी है। आप इनकी किसी भी जगह, चाहे पिलानी की स्पीच हो, चाहे बीकानेर की स्पीच हो, आप उनको एनालाइज।
नहीं, आप बड़ा आरोप लगा रहे हैं उपराष्ट्रपति पर, bjp की स्पीच है।
आरोप हमारे सीएम साहब खुद कह चुके हैं कि उनके दौरे जो है वो राजनीतिक है।
हम्म।
आप बार-बार वो ये कह रहे हैं कि प्लीज आप इन अपने उस पद की गरिमा को बनाए रखें।
हम्म।
आप बहुत राजस्थान के हमारे इस जमीन से जुड़े हुए हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ चुनावों में ही आप दौरे करें, जो उस संवैधानिक पद की मर्यादा और गरिमा दोनों को नुकसान है।
हम्म। प्रोफेसर गहलोत भी मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त चुनावी चर्चा में। प्रोफेसर साहब, मैं आपका भी रुख करना चाहूँगा। अब जिस तरह से आपने congress के प्रवक्ता को सुना कि उनको कोई सियासी दिक्कत नहीं है, लेकिन संवैधानिक दिक्कत है, और वो उसे सीधे तौर पर चुनाव से भी जोड़कर देख रहे हैं, और वो तो आरोप भी लगा रहे हैं कि वो कहीं ना कहीं bjp की रणनीति के हिसाब से भाषण दे रहे हैं, उस पर काम कर रहे हैं। क्या ये कितना उचित है एक संवैधानिक पद पर इस तरह से आरोप लगाना है सीएम का, क्योंकि सीएम तो फिर भी एक पार्टी से होते हैं, उस, उसी के विधायक होते हैं, तो उनका आरोप लगाना संवैधानिक पद पर कि भाई चुनाव हैं, आप मेहरबानी कीजिए, यहाँ बार-बार क्यों आ रहे हैं, तो इस तरह के आरोपों को लेकर जब बात हो रही है, congress की तरफ से हालांकि बचाव किया जा रहा है इसका, bjp के प्रवक्ता नहीं है, मैं उनसे भी जवाब लूंगा, हमारे साथ जल्द जुड़ेंगे। आप किस तरह से इस पूरे सिनेरियो को देखते हैं कि विपक्ष पिछले कुछ अरसे से, पिछले कुछ सालों से खासतौर पर मोदी सरकार में संवैधानिक पदों की गरिमा को लेकर बड़ा सवाल उठा रहा है, उसी सिलसिले में गहलोत नए तेवर में आक्रामक रुख अख्तियार कर रहे हैं राजस्थान के चुनावों में, तो क्या माना जाए कि जो जो संवैधानिक पद हैं, उपराष्ट्रपति खुद उससे आते हैं, तो ये सामान्य दौरे हैं या फिर ये चुनावी संदेश है इसका कुछ? आप आप अपने, अगर मैं, आप मुझे सुन पा रहे तो अनम्यूट कीजिएगा आप खुद को। प्रोफेसर साहब, आप अपनी आवाज अनम्यूट कीजिएगा।
ठीक है, गहलोत साहब तक शायद हमारी आवाज़ नहीं पहुंच रही है। मैं फिर से congress के प्रवक्ता का रुख करता हूं। जांगू साहब, मैं आपसे बात कर रहा था क्योंकि आपने बताया कि भाई वो कहीं ना कहीं bjp bjp के इशारे पर काम कर रहे हैं। ये इसका क्या सबूत है आपके पास कि आप आप किसी संवैधानिक पद पर आप आरोप लगाएंगे और आप कहेंगे कि चुनावी राज्य है इसलिए आप दौरे मत कीजिए, आप हम पर मेहरबानी दिखाइए। क्या आप congress को क्या हैरानी और परेशानी हो रही है कि एक और तो जो है bjp के तमाम बड़े नेता आ रहे हैं और उपराष्ट्रपति भी दौरे कर रहे हैं, आप क्यों परेशान हैं?
देखिए, आपको किसी भी स्तर पर ऐसा महसूस हुआ कि गहलोत साहब परेशान लग रहे हैं? गहलोत साहब की चिंता है संवैधानिक व्यवस्था की, जिसकी जिसका नुकसान हो रहा है।
हम्म
देश ऐसे उदाहरण पहले नहीं देखे होंगे आपने, जहां राष्ट्रपति अपने आ, आ, पार्टी के प्रचार के रूप करने लग जाए, गवर्नर करने लग जाए और उपराष्ट्रपति करने लग जाए। अगर इनकी
नहीं, वो पार्टी से नहीं आते हैं ना, वो किसी पार्टी से थोड़े बंधे हैं, वो संवैधानिक पदों पर हैं, वो क्यों पार्टी का प्रचार करेंगे?
हाँ, ये ये यही यही बात है।
ये आप आरोप लगा रहे हैं कि bjp का प्रचार कर रहे हैं, आप आरोप लगा रहे हैं।
देखिए सर, ये प्रॉक्सी चीज है, आप इसको सीधा सीधा तो आ नहीं सकते, सीधा आएंगे तो और भी स्पष्ट हो जाएगा, लेकिन इनडायरेक्टली जिस तरीके से उनके स्पीचेस, मैंने आपको फिर कहा, आप उनके स्पीचेस देखिए।
हम्म। हम्म।
अगर आप उनकी बात कर रहे हैं कि उन्होंने कल पिलानी में कहा था कि लोग देश के बाहर जाकर देश को बदनाम करने की कोशिश करते हैं, सीधा तो उन्होंने नहीं कहा, किसके लिए कहा सबको पता है।
हम्म। हम्म।
ऐसी चीजों के सबूत कोई वस्तुगत तो होते नहीं है, ये बात तो समझने की होती है।
हम्म।
आप सोचे कि मैं को ऐसा सबूत ला के दे दूं जो दिखाया जा सके कि देखो ये इनका, इन्होंने संवैधानिक पद की गरिमा नुकसान किया, ये दिख रहा है।
हम्म। हम्म।
और गहलोत साहब चिंतित नहीं है, गहलोत साहब राजनीतिक रूप से चिंतित नहीं है, गहलोत साहब संवैधानिक रूप से चिंतित है कि इस तरीके से यदि संवैधानिक पदों पर बैठे व्यक्ति दुरुपयोग करेंगे अपनी अपनी स्थिति का, तो वो संविधान फिर उसकी वैल्यू क्या रही?
हम्म। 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 हम्म।
जिस जो हम कहते हैं भारत की आत्मा, सबसे पहली चीज ही वो संविधान है, भारत की पहचान वो संविधान है।
ठीक है, हम्म ठीक है, मैं प्रोफेसर दिनेश गहलोत का भी रुख करता हूं, उन तक हमारा ऑडियो रिज्यूम हो गया है। प्रोफेसर साहब, आपको आवाज आ रही है मेरी अब?
मैं ऑडिबल हूँ, मेरी आवाज सुनाई दे रही है आपको?
हाँ, आपकी आवाज आ रही है। जी जी, मैं, मैं आप मुझे सुन पा रहे हैं? पहले आपका आवाज का साउंड का कुछ इश्यू था। ठीक है प्रोफेसर साहब, मैं जो है मेरे साथ congress के नेता थे, वो उपराष्ट्रपति के दौरों को लेकर वो अपना तंज कस रहे थे, जिस तरह से लगातार CM ashok gehlot जो है आक्रामक दिख रहे हैं कि भाई उपराष्ट्रपति जो है ताबड़तोड़ ढंग से राजस्थान में क्यों आ रहे हैं। हालांकि उनका खुद का गृह राज्य और उनके गृह जिले में भी थे वो इन दिनों, तो वो अपना उस हिसाब से दौरे कर रहे हैं, लेकिन congress को इसमें सियासी आपत्ति है। मेरा आपसे सवाल है कि अशोक गहलोत का कहना है कि भाई पहले भी उपराष्ट्रपति थे, पहले भी राष्ट्रपति थे, भैरव सिंह शेखावत को उन्होंने याद किया। उनका कहना है कि पिछले जो तेरह महीने रहे इसमें सत्रह दौरे कर डाले हैं उपराष्ट्रपति ने, एक महीने में वो सात बार आ चुके हैं, तो इतने बार बार सुबह शाम अप डाउन कर रहे हैं, उसको लेकर बड़ी आपत्ति अशोक गहलोत को है। उनका कहना है कि जो संवैधानिक पदों की गरिमा थी वो कहीं कॉम्प्रोमाइज्ड हो रही है, कितना सही है ये आरोप अशोक गहलोत का सीएम का उपराष्ट्रपति पर लगाना?
देखिए, इस संदर्भ में मेरे स्पष्ट ये विचार है कि आ, सारा खेल कॉन्स्टिट्यूशनल मॉरलिटी का है, संवैधानिक नैतिकता का है।
जी, जी,
संवैधानिक पद पर बैठने के बाद हमारा क्या बैकग्राउंड रहा है, हमारी क्या पृष्ठभूमि रही है, दलगत राजनीति में हम कितने इन्वॉल्व रहे हैं, इन सब चीजों को छोड़ देना चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं होनी चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
वर्तमान में जो उपराष्ट्रपति महोदय हैं उनका संबंध राजस्थान से रहा है, ये भी एक फैक्ट है, और निसंदेह रूप से वो राजनीति में भी सक्रिय रहे हैं।
हम्म
अब चूंकि दो महीने बाद में ही चुनाव होने हैं और अचानक उनका जो दौरा बढ़ा है, तो राजस्थान के ऑनरेबल मुख्यमंत्री को ऐसा कहीं लगता होगा कि उनके आने की वजह से कहीं मतदान, जो मतदाता है वो प्रभावित हो सकते हैं। क्योंकि राजस्थान के मुख्यमंत्री राजस्थान का सबसे बड़ा congress का चेहरा है, तो इस हिसाब से उन्होंने ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट तो दिया है। और अगर उनको ऐसा लगता है कि उनके इस स्टेटमेंट से कहीं फर्क पड़ता है, उनके दौरे रुकते हैं, तो निसंदेह रूप से उनका उसके उन्हें उसका फायदा मिलेगा।
हम्म। अब प्रोफेसर दिनेश जी, मेरा एक जो सवाल है, एक तो गहलोत का ये कहना कि उनके दौरों का तुक आखिर क्या है, ये जनता समझती है और वो जवाब देगी। एक तो मैं इस पर इस पर जवाब जानना चाहता हूं आपका। दूसरा जो सबसे बड़ा सवाल इस वक्त उठ रहा है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी का आपने सवाल उठाया, वो पिछले कुछ सालों से लगातार उस पर बहस होती रही है, चाहे वो राष्ट्रपति का पद हो, उपराष्ट्रपति का पद हो, राज्यपाल का पद हो, स्पीकर का पद हो। विपक्ष जो है सरकार को इन सब चीज़ों पर कटघरे में खड़ा करते रहा है। लेकिन इसकी जो मोरालिटी है या जो मर्यादाएं हैं या परंपराएं हैं, वो क्या वाकई आपको लगता है कि कॉम्प्रोमाइज हो रही हैं, है ना? और किस ढंग से क्या?
मनीष जी, मैं सुन नहीं पा रहा हूं आपको।
जी जी, मैं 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 पीसीआर से रिक्वेस्ट करूंगा आप ऑडियो फिक्स करें। bjp के भी मेहमान हमारे साथ गजेंद्र सिंह राठौड़ इस वक्त पे जुड़ चुके हैं, bjp के नेता हैं, वो भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। गजेंद्र जी, आपका थोड़ा आप देर से जुड़े, कार्यक्रम में आपका स्वागत है। हम जो हाँ जी जी राठौड़ साहब, मेरा सवाल आपसे ये है कि उपराष्ट्रपति की जो ताबड़तोड़ दौरे दौरे हो रहे हैं राजस्थान में, congress के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत उन्हें लगातार उस उस पर सवाल उठा रहे हैं।
बहुत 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 धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
वो कह रहे हैं कि भाई पिछले पिछले कुछ महीनों का अगर देखें तो सत्रह बार जो है राजस्थान में आ चुके हैं, पिछले एक महीने में सातवीं बार वो आ चुके हैं।
जी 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 जी
वो कह रहे हैं कि भाई आप मेहरबानी कीजिए, चुनावी राज्य है।
पहले- जी, पहले तो आप देखिए, ये बात कर रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशनल मॉरलिटी की बात कर रहे हैं।
हम्म
हाँ
जी, ये प्रोफेसर दिनेश गहलोत ने उठाया था, लेकिन हाँ congress का भी लगभग वही सुर है कि कहीं ना कहीं
एग्जैक्टली, इन्हों, इन्हों, इन्होंने गहलोत साहब ने वही कहा है जो congress कह रही है। गहलोत साहब जो कॉन्स्टिट्यूशन मॉरलिटी की बात कर रहे हैं, morality morality as such has got nothing to do with Congress actually.
जी Rathore साहब Rathore साहब जो congress के भी नेता हमारे साथ पुनीत जांगू मौजूद है, वो भी ये कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं वो bjp के एजेंडे को आगे बढ़ा रहे हैं उपराष्ट्रपति, वो तो सीधा आरोप लगा रहे हैं।
I tell no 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 बिल्कुल बिल्कुल। एक्चुअली क्या होता है, हर जगह हर जगह आप राजनीति देखते हैं, वो देश के लिए बहुत घातक है।
जी
अगर अगर प्रेसिडेंट के दौरों को भी अगर आप राजनीति से कनेक्ट करेंगे तो that is too dangerous for democracy.
Ji
क्योंकि किसी भी सूरत में प्रेसिडेंट, सबसे पहली तो बात यह है कि प्रेसिडेंट जो है, उप-, उपराष्ट्रपति जो हैं, वो हमारे प्रदेश से हैं, हमारे यहाँ के जन्मे जाए हैं, यहाँ के लोकल हैं।
हम्म।
बड़ी स्व-, बड़ी स्वाभाविक सी बात है कि अगर ये आ रहे हैं तो अपने लोगों से मिलने आ रहे हैं, ऐसा नहीं है कोई। अब इसको आप चुनाव से रिलेट करते हो तो उसमें कोई औचित्य नहीं है ना।
नहीं, आपको
हमें दिखता है कि चुनाव को लेके ही यहाँ पे आ रहे हैं।
राठौड़ साहब पीएम राठौड़ साहब पीएम के 12 महीने में 9 दौरे, 13 महीनों में उपराष्ट्रपति के 17 दौरे, एक महीने में उनका पांचवा दौरा, ठीक है, ये क्या वाकई ये मतलब सिर्फ ये चुनावी संयोग है या फिर ये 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 जो ये, ये योग है या फिर ये चुनावी संयोग है?
आपका ये सवाल क्वेश्चन जी नहीं, पी, पी, नहीं नहीं पी, आप जैसे कोई भी हेल्दी डेमोक्रेसी होती है तो सबको साथ लेके काम करते हैं।
हम्म। जी।
आ, ये प्रेसिडेंट के उप-, उपराष्ट्रपति और प्राइम मिनिस्टर के जो दौरे हो रहे हैं राजस्थान में,
हम्म
ये इसे आप सिर्फ ये कह दें कि ये सहयोग है, नहीं, सहयोग नहीं है।
हम्म।
हो सकता है कि हमारे जो प्रधानमंत्री हैं अपना जो पॉलिटिकल एजेंडा है वो जनता को बताने के लिए, क्योंकि स्टेट में इलेक्शंस हैं, कोई नई बात नहीं है। इलेक्शंस को लेके अगर प्रधानमंत्री नहीं करेंगे दौरे तो कौन करेगा यहाँ पे?
नहीं, लेकिन लेकिन राठौड़ साहब, congress का जो बड़ा आरोप है ना, वो आप जगदीप धनखड़ के भाषण को लेकर है, उपराष्ट्रपति के भाषणों को लेकर है।
भाई
इन्हें लगता है या फिर जब सुनते हैं उन्हें तो लगता है कि उनके भाषणों में कहीं सियासी झलक है। मतलब congress के प्रवक्ता भी जिक्र कर रहे थे कल पिलानी में, उन्होंने बोला, एक मिनट मैं मेरा सवाल खत्म कर लूँ राठौड़ साहब।
क्या होता तो कुछ हर हर
उन्होंने कल पिला, पिलानी में बोला कि कुछ लोग जो है विदेश में जाकर भारत की छवि खराब करते हैं, उनको भारत का भारत के विकास का अब जो हजम नहीं हो रहा है।
जी हम्म
दूसरा उनका है, उन्होंने जो महिला आरक्षण को लेकर के बोला, उन्होंने इसे गेम चेंजर बताया। अब ये किस मायने में गेम चेंजर है? थोड़े दिन पहले उन्होंने कहा था कि जो करप्शन है as a killer of growth and democracy है, पिछले 10 सालों में, पिछले 10 साल का खास तौर पर उन्होंने जिक्र किया 2014 के बाद, आप भी जानते हैं 2014 का वो क्यों कह रहे हैं। उनका कहना है कि सारे पावर ब्रोकर्स खत्म हो गए हैं दिल्ली में।
जी
तो ये इस तरह के जो भाषण हैं वो कहीं पहले सुनाई नहीं पड़ते थे संवैधानिक पदों की ओर से, अब वो इस तरह के स्पीचेस आ रहे हैं तो congress का आप पर आरोप है, इस पर आपका क्या जवाब है?
अगर, अगर उपराष्ट्रपति ये कह रहे हैं कि सारे पावर ब्रोकर्स दिल्ली के गलियारों में, कॉरिडोर्स में खत्म हो गए हैं, तो क्या, क्या गलत कहा इन्होंने?
हम्म। हम्म।
इसको आप पॉलिटिकली क्यों देखते हो? अगर आप ये भी देख सकते हैं कि उन्होंने कभी महसूस किया होगा खुद ने कि कोई जमाने में रहे होंगे अगर कोई आदमी अब अभी अपने विचारों की अभिव्यक्ति करने के लिए भी अगर स्वतंत्र नहीं है, चाहे चाहे प्रेसिडेंट हो, चाहे उपराष्ट्रपति हो, वाइस प्रेसिडेंट हो, क्या प्रॉब्लम है?
हम्म। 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 हम्म।
अगर मेरे मन में विचार आया और मैंने कुछ कह दिया तो आप उसे हमेशा पॉलिटिक्स से क्यों रिलेट करते हैं? हाँ, क्योंकि अभी चु, चु, चुनावी सीजन है, चुनाव नजदीक है, इसलिए आप चुनावी नजर से देखते हैं, बिल्कुल उसका कोई औचित्य नहीं लगा यहाँ पे मुझे।
जी।
और छवि खराब करने की, जी, छवि खराब करने की जो विदेशों में जो बात कर रहे हैं ये लोग की,
पुनीत जी। हम्म। जी, मैं मैं congress के प्रवक्ता से इस पर जवाब ले लेता हूं राठौड़ साहब।
विदेश
पुनीत जी, अगर आप सुन रहे हैं राठौड़ साहब को, तो उनका कहना है कि देश में लोकतंत्र और अभिव्यक्ति की आज़ादी है और उतनी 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 आज़ादी जो है राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल को अगर वो अपनी भावनाएं जाहिर कर रहे हैं तो उसमें आपको राजनीतिक आपत्ति क्या होती है?
जी।
आप उसमें हर चीज़ में सियासत क्यों ढूंढ लेते हैं उनके बयानों में?
देखिए साहब, मेरे को पहली बात तो राठौड़ साहब की आवाज साफ नहीं है क्योंकि काफी गूंज रही थी, आपने जो बताया उसका मैं जवाब दे देता हूँ।
जी। हम्म।
राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, गवर्नर ऐसी कॉन्स्टिट्यूशन पोस्ट के लिए अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जो है उसकी भी एक गरिमा और सीमा है।
हम्म।
आप ये आप इस इसको उस दायरे में नहीं ला सकते, वो राजनीतिक रूप से कोई काम नहीं कर सकते, तो फिर आप तो कहेंगे अगर वो राजनीति कर रहा है तो वो फिर ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता।
नहीं, वो वो bjp राठौड़ bjp ये नहीं बोल रही कि वो कोई राजनीतिक रूप से काम कर रहे हैं। राठौड़ साहब ये बता रहे हैं कि वो अपनी भावनाएं जाहिर कर रहे हैं। अगर दिल्ली में पावर ब्रोकर्स खत्म हो गए हैं पिछले दस सालों में तो उनको एहसास है अगर bjp अगर अगर भारत की जो छवि भारत में जो लोग बाहर जाकर खराब कर रहे हैं उस पर वो टिप्पणी कर रहे हैं तो उनका अधिकार है उस पर बोलना कि देश तरक्की कर रहा है।
इसी अगर
तो उनका बोलना क्या उपराष्ट्रपति ये नहीं बोल सकते कि देश तरक्की कर रहा है? आपको इसमें सियासत क्यों नजर आती है?
उपराष्ट्र आप उनके, मैंने आपको पहले भी कहा, आप उनके बयान सुनिए ढंग से, आपने बोले भी उनके कुछ बयान कोट किए, ये ठीक है, ठीक है, लेकिन आप उनकी भावनाओं को, मैंने फिर आपको एक चीज कही कि सबूत कोई वस्तुगत स्थिति नहीं आ सकती इसमें, इसमें पता चलता है व्यक्ति जब बोलता है तो उसका मालूम चलता है कि वो किस लहजे से बोल रहा है।
हाँ, मैंने कोट किए, मैंने कोट किए, मैंने bjp से जवाब भी दिया। जी। हम्म।
यदि आप उनके बयान सुनेंगे, दौरे तो चलिए कोई दिक्कत नहीं, दौरे से वो सौ और दौरे कर ले कोई फर्क नहीं पड़ना, लेकिन जिस तरीके से बयानबाजी कर रहे हैं वो बार बार इंडिकेट
हम्म। नहीं, सीएम तो लेकिन दौरों को लेकर के बोल रहे हैं पुनीत जी, सीएम तो दौरों को लेकर के बोल रहे हैं कि सुबह शाम पिछले महीने में सात बार आ चुके, इतनी मेहर, इतनी ज्यादा मेहरबानी क्यों कर रहे हैं राजस्थान पर?
जी
वो तो इसी पर सवाल उठा रहे हैं।
ये उस दौ, उन दौरों दौरों में, दौरों के अंदर जो कंटेंट है उनके भाषण का, मुख्य वजह वही रही होगी।
गहलोत को तो उनके दौरों से ज्यादा चिंता है। जी। हम्म।
इसके अलावा यदि कोई व्यक्ति आ रहा है, उद्घाटन कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, वो करे और चला जाए, इसमें समस्या नहीं हो सकती।
ठीक है, ठीक है, मैं मैं प्रोफेसर गहलोत के पास भी फिर से आना चाहूँगा। प्रोफेसर, आपने दोनों पार्टी के प्रवक्ताओं को सुना। bjp का ये कहना है कि अगर congress को हर चीज़ में राजनीतिक झलक दिखाई पड़ती है तो ये उनकी समस्या है। अगर राष्ट्र उपराष्ट्रपति ये नहीं बोल सकते हैं कि भाई भारत तरक्की कर रहा है, विदेशों में जाकर लोग अगर बदनामी करते हैं तो गलत है, या मैंने जिस तरह से उन पर सवाल पूछा कि धनखड़ ने एक जगह अपने भाषण में कहा था कि पिछले दस सालों में दिल्ली में पावर ब्रोकर्स ख़त्म हो गए हैं, दलाली का तंत्र पूरा मिटा दिया गया है, तो उसमें कोई हर्ज नहीं होना चाहिए, वो अपनी भावनाओं का इजहार कर रहे हैं। उपराष्ट्रपति होने के बावजूद वो ज़रूरी ये तो नहीं है ना कि वो अपनी अभिव्यक्ति की आज़ादी का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। प्रोफेसर गहलोत, आप, आप आपको आवाज़ पहुंच रही है मेरी? ठीक ठीक है, मैं मैं bjp के bjp के नेता की तरफ रुख करता हूं फिर से। गजेंद्र जी, ये गहलोत ने आज भी भाषण दिया, बहरोड में वो संबोधित कर रहे थे एक जनसभा को। <clears throat> उन्होंने कहा कि पहले भी राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति आते थे, राज्यपाल आते थे राजस्थान में, और एक शिष्टाचार था। वो पहले एक सीएम से जानते थे कि हम फलां कार्यक्रम में आ रहे हैं, क्या हमारे लिए इस कार्यक्रम में आना उचित है, और पहले बात कर कर आते थे। एक शिष्टाचार था और एक परंपरा थी। उसे अब bjp के इस मौजूदा दौर में केंद्र पर वो अप्रत्यक्ष रूप से निशाना साध रहे हैं कि वो मर्यादा अब टूट गई है।
ये ये बातों के जुमले हैं, शिष्टाचार और मर्यादा की जो बात कर रहे हैं ये लोग, ये सिर्फ शिष्टाचार एक तरफ से नहीं होता हमेशा, कभी भी देखिएगा आप, शिष्टाचार दोनों दोनों तरफ से निभाया जाता है।
हम्म
और अगर उपराष्ट्रपति और कोई आ रहे हैं यहाँ पे, प्रेसिडेंट आ रहे हैं, तो आपको पता है उसके लिए कोई प्रायर अप्रूवल नहीं चाहिए स्टेट से उनको आने के लिए।
जी।
They are they are free to move in this country as and when they feel. जब उनको अच्छा लगे, जब उनका कोई कार्यक्रम हो, सरकारी कार्यक्रम हो, तो उनको आप बाध्य नहीं कर सकते कि आप आज आओगे या कल आओगे या परसों आओगे या हमसे हमारे तरीके से आओगे। नहीं, वो स्वतंत्र है अपना एक्शन लेने के लिए, जैसे भी आए वो। क्योंकि अगर देखा जाए तो प्रेसिडेंट का प्रोटोकॉल और वाइस प्रेसिडेंट का प्रोटोकॉल कोई मैच, ये जो स्टेट प्रोटोकॉल्स की बात करते हो इनसे मैच ही नहीं करता है। इसलिए ये सब बातें तो इनका तो कोई कहते हैं ना औचित्य ही नहीं है कि शिष्टाचार था, पहले सामंजस्य था, प्रेम था, इज्जत थी, भाईचारा था।
नहीं, वो जी। हम्म
आज भी वैसा का वैसा भाईचारा प्रेम है, पर आप कभी दिखाइए तो सही।
नहीं
मेरे कौन
गजन जी, वो गहलोत ये नहीं बोल रहे हैं कि किसी अप्रूवल की जरूरत है, वो बोल रहे थे कि उपराष्ट्रपति के पद पर भैरव सिंह शेखावत भी रहे थे, वो उस उस जमाने की भी याद दिला रहे हैं, तो वो राजनीतिक शिष्टाचार था, मतलब संवैधानिक पद की वो गरिमा थी।
फिर आप आप ये देखिए, आप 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 ये देखिए, भैरू सिंह जी भैरू सिंह जी की शेखावत की जो पृष्ठभूमि थी और जगदीप जी धनखड़ की जो पृष्ठभूमि है उसमें दिन रात का फर्क है।
जी। हम्म। किस कैसा फर्क है?
भैरू सिंह भैरू सिंह जी का शिष्टाचार, भैरू सिंह जी प्रदेश की जनता से बहुत ज्यादा फैमिलियर थे,
हम्म।
बहुत ज्यादा फैमिलियर थे, वो बच्चे बच्चे को जानते थे व्यक्तिगत रूप से।
हम्म।
आप उम्मीद करते हो जगदीप धनखड़ भी बच्चे बच्चे को उनकी स्थिति से उस तरीके से जाने, तो ये संभव नहीं है।
नहीं नहीं, वो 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 कुछ वो कमोबेश
इसलिए आप तुलनात्मक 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 शिष्टाचार की बात कर रहे हैं यहाँ पे।
जी जी जी।
कंपेयर, ये यहाँ पर कभी भी कोई चीज को आप तुलनात्मक शिष्टाचार नहीं हो सकता। आप देखिए भैरू सिंह जी का जो दायरा था वो राजनीति को लेके भी बहुत बड़ा था, क्योंकि लंबे समय तक सीएम रहे, पार्टी के नेता रहे, बहुत
हम्म। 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 नहीं, उनका राठौड़ राठौड़ साहब, गहलोत साहब ये नहीं बोल रहे हैं कि वो राजनीतिक रूप से सक्रिय थे संवैधानिक तौर संवैधानिक पद पर। उनका कहना है कि वो भी जब आते थे तो संवैधानिक पद की गरिमा रखते थे।
शिष्टाचार की बात, शिष्टा
ये ये कमोबेश उनका आरोप है गहलोत का, जो अभी नहीं रखी जा रही है।
गरिमा गरिमा इसलिए गरिमा इसलिए रख, रखते थे या ये भी रखते हैं क्योंकि उन्होंने राजनीति के चलते ये सब चीजें आत्मसात कर ली थी।
हम्म। जी। जी, तो धनखड़ साहब नहीं कर पा रहे हैं, आ, आपका ये कहना है।
राजनीति नहीं कर नहीं पा रहे, नहीं आप दोनों का, मैंने आपको बोला दोनों का बैकग्राउंड देखिए आप, आप मैंने ये नहीं कहा कर नहीं, आप दोनों का बैकग्राउंड, हर आदमी की खुद की वर्किंग स्टाइल होती है, खुद की शैली होती है।
हम्म। जी।
हाँ, आप चाहें कि धनखड़ साहब भी वही करें जो भैरू सिंह जी कर रहे थे, ये पॉसिबल नहीं हो सकता।
ठीक है जी, ठीक है, ठीक है, थैंक यू. आप तीनों मेहमान हमारे साथ जुड़े चुनावी चर्चा में, तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखा आपने कि किस तरह से bjp जो है कह रही है कि उसमें कहीं ना कहीं राजनीतिक झलक मिलती है उपराष्ट्रपति के दौरों में, भाषण में, और वहीं बीच bjp के प्रवक्ता, congress जो आरोप लगा रही है, bjp के प्रवक्ता उसका बचाव करते दिखाई दिए। तो आज की चुनावी चर्चा में बस इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए आप जुड़े रहिए NDTV Rajasthan के साथ। नमस्कार।